दोस्तों, जब भी म्यूचुअल फंड की बात आती है तो अक्सर मैं आपको एक ही बात बोलता हूं कि जब भी आप इन्वेस्टमेंट करो तो आपको दो चीज़ों का विशेष ध्यान रखना है। एक तो आपको स्मॉल कैप में इन्वेस्टमेंट करना है जिससे आपको फ्यूचर में अधिक से अधिक ग्रोथ मिल सके, अधिक से अधिक रिटर्न आपको मिल सके। सेकंड चीज़, आपको लॉन्ग टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट करना है। जो आपका मिनिमम इन्वेस्टमेंट है वो आपको पंद्रह साल के लिए तो करना ही है। पंद्रह साल से ऊपर आपको जितना भी मन हो कर सकते हो, लेकिन आप मिनिमम पंद्रह साल तक का इन्वेस्टमेंट करोगे तो आपको फ्यूचर में अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिलेगी। तो ऐसा ही मेरे पास कल एक सब्सक्राइबर का कॉल आया, देन उनने मुझसे ये बोला, बोले सर आज मुझे पूरा कंप्लीट इन्वेस्टमेंट करते हुए म्यूचुअल फंड में वन ईयर कंप्लीट हो गया है, लेकिन सर अभी तक जो मैंने पैसा इन्वेस्ट करा है एसआईपी के माध्यम से, सर बीस हज़ार रुपये मैंने इन्वेस्टमेंट करा है और सारे के सारे फंड मेरे स्मॉल कैप के हैं, लेकिन सर मुझे जो अभी पैसा देखने को मिला है वो सिर्फ मेरा जो पैसा हुआ है वो बाईस हज़ार हुआ है। मतलब सर जो मुझे रिटर्न मिला है वो दो हज़ार का रिटर्न मिला है। सर आप तो बोलते हो अगर स्मॉल कैप में आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमको अधिक से अधिक रिटर्न मिलेगा, लेकिन सर एक साल में तो मुझे दो हज़ार रुपये का रिटर्न मिला है, तो सर जो मैं सोच रहा हूँ लाखों रुपए बनाने की वो पैसा कैसे बनेगा। तो दोस्तों आज की हमारी जो वीडियो है वो बिल्कुल डेटा एनालिसिस है, बिल्कुल जो दोस्तों लास्ट दस साल का जो डेटा है वो मैं आपको बताऊंगा, बिल्कुल भी थ्योरिकल वीडियो नहीं है आज की, बिल्कुल प्रैक्टिकल आपको बताऊंगा। अगर आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करते हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। तो दोस्तों वीडियो शुरू हो उससे पहले मैं विकास स्वागत करता हूं आपका Grow Business Finance Hub में। दोस्तों आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि म्यूचुअल फंड से रिलेटेड हर वीडियो आपको इस चैनल पर मिलता रहता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। तो दोस्तों जो मैं आपको बोल रहा था मोबाइल की स्क्रीन पे चलेंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं थोड़ा सा थ्योरिकल आपको बता देता हूं जिससे आपको आसानी से समझ में आ सके। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, म्यूचुअल फंड में जब भी आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो तीन तरीके के फंड आपको देखने को मिलते हैं जो मोस्टली ज़्यादा चलते हैं इक्विटी के अंदर। एक होता है लार्ज कैप, दूसरा होता है मिड कैप, तीसरा होता है स्मॉल कैप। अब बात ये आती है कि सर हम बात स्मॉल कैप की ही क्यों कर रहे हैं, लार्ज कैप और मिड कैप की क्यों नहीं कर रहे हैं। हम देखो स्मॉल कैप की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि स्मॉल कैप है दोस्तों वो ज़्यादा से ज़्यादा आपको रिटर्न देता है और इसमें रिस्क भी आपको ज़्यादा देखने को मिलता है। लेकिन जब आप लॉन्ग टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट करते हो तो आप जो आपका रिस्क प्रोफाइल है वो कम हो जाता है क्योंकि आपका टाइम पीरियड बढ़ जाता है, ठीक है। तो बात ये आती है सर अगर हम स्मॉल कैप में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो सर स्मॉल कैप में हमने देखा है कोई कोई फंड है छब्बीस परसेंट तीस परसेंट तक का रिटर्न देते हैं, लेकिन सर हम इन्वेस्टमेंट अभी कर रहे हैं, एक साल हो गया, दो साल हो गया, लेकिन हमारा रिटर्न रिटर्न बन ही नहीं रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है। तो चलिए मोबाइल की स्क्रीन पे देन मैं आपको बिल्कुल लाइव इसके बारे में बताता हूँ। तो सिंपली दोस्तों साइड में आपको मोबाइल की स्क्रीन दिख रही होगी। यहाँ पे दोस्तों जो मैंने डेटा लिया है लास्ट टेन ईयर का मैंने डेटा लिया है। इसमें दोस्तों देख लीजिए आपको कुछ फंड देखने को मिल रहे हैं। जैसे दोस्तों फंड है आदित्य बिरला सन लाइफ, जो दोस्तों जितने भी मैंने फंड लिए हैं वो स्मॉल कैप के लिए हैं, क्योंकि दोस्तों स्मॉल कैप के बारे में ही बात आ रही है, क्योंकि दोस्तों इसमें रिटर्न भी ज़्यादा मिलता है आपको और इसमें रिस्क भी आपको ज़्यादा देखने को मिलता है। दूसरा है दोस्तों डीएसपी स्मॉल कैप, ठीक है, HDFC small cap, ICICI small cap, Kotak small cap, मतलब स्मॉल कैप के जितने भी फंड है वो मैंने इसमें लिए हैं। अब यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ देखो, इनका दोस्तों जो लास्ट टेन ईयर का रिटर्न है, लास्ट दस साल का जो रिटर्न है, जैसे हम पहले वाले को लेते हैं आदित्य बिरला सन लाइफ को, इसने दोस्तों जो लास्ट दस साल में आपको रिटर्न दिया है वो कितना दिया है दोस्तों, सत्रह पॉइंट तीन परसेंट का, सत्रह पॉइंट तीन परसेंट का आपको रिटर्न दिया है। लेकिन इसके आगे जस्ट आप देखो यहाँ पे लिखा हुआ है longest period to zero return, ठीक है, कितना लिखा है, तीन साल चार महीने, मतलब ये मान लो आप दस साल के अंदर इसने रिटर्न कितना दिया है आपको, सत्रह पॉइंट तीन परसेंट का, ठीक है। लेकिन ये दस साल में से दोस्तों तीन साल और चार महीने ऐसे थे जिसमें इसने रिटर्न ही नहीं दिया है, रिटर्न जीरो दिया है। आपका जो इन्वेस्टमेंट था वो कम हो गया। जैसे सपोज कर लीजिए आपने जो भी इन्वेस्टमेंट करा, जैसे आपके सौ रुपये हैं, सौ रुपये के कितने हो गए, नब्बे रुपये हो गए, अस्सी रुपये हो गए, ठीक है, मतलब एट्टी परसेंट नाइन्टी परसेंट आपका इन्वेस्टमेंट हो गया, दस परसेंट का लॉस हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ देख लीजिए, डीपीएस को लेते हैं। डीपीएस में दोस्तों जो हमको रिटर्न मिला है, रिटर्न मिला है दोस्तों चौदह पॉइंट एक परसेंट, चौबीस पॉइंट एक परसेंट का। लेकिन यहाँ पे दोस्तों देख लो, इसने तीन साल के लिए आपको जीरो रिटर्न दिया है, मतलब दस साल में आपको, दस साल में आपको कितना रिटर्न देखने को मिल रहा है, चौदह पॉइंट चौबीस पॉइंट एक परसेंट का, ठीक है। लेकिन दोस्तों दस साल में से तीन साल ऐसे हैं जिसमें से इसने जीरो रिटर्न दिया है। तो आपको जो ये जो चौबीस पॉइंट एक रिटर्न मिला है वो कितने साल में मिला है, सात साल के अंदर, ठीक है। तो कहने का मतलब दोस्तों यही है कि ऐसा नहीं है कि अगर आज आपको रिटर्न नहीं मिल रहा है, साल भर से आपको रिटर्न नहीं मिल रहा है, ठीक है, तो आप म्यूचुअल फंड को छोड़ दो, आपकी जो एसआईपी है उसको क्लोज कर दो, नहीं, आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि ऐसे बहुत से अच्छे अच्छे फंड है। आप जैसे निप्पॉन इंडिया को ले लो, निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप का काफ़ी अच्छा फंड है, लेकिन दोस्तों उसने भी तीन साल तक नेगेटिव रिटर्न दिए थे। उसके बाद भी दोस्तों आज आप उसका रिटर्न देखो, आपको तीस परसेंट का रिटर्न देखने को मिलेगा। मैं दोस्तों लास्ट टेन ईयर की बात कर रहा हूँ, ठीक है। इसलिए दोस्तों बात ये आती है कि अगर आपका दो हज़ार अभी तक आप देख रहे हो, जैसे कि मेरे सर अभी आप ही बोल रहे हो कि सर मेरा बीस हज़ार रुपये मैंने इन्वेस्ट करा है लेकिन मुझे दो हज़ार रुपये का रिटर्न मिला है, ठीक है, तो आप इस चीज़ को मत देखो। और आपको एक चीज़ और बता दूं, अगर आप लॉन्ग टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो एक चीज़ की आप आदत बना लो, अपनी हैबिट बना लो कि रेगुलर बेस पे आपको आपका एनएवी चेक नहीं करना है, रेगुलर बेस पे आपको रिटर्न चेक नहीं करना है। आप क्या करते हो, नाइट में सोए, मॉर्निंग में उठे, आपकी एप्लीकेशन ऑन करी, वहाँ पे देखा रिटर्न कितना आ रहा है, वहाँ पे देखते हो आप एक रुपये दो रुपये माइनस, ठीक है, कभी कभी प्लस देखते हो, कभी कभी माइनस देखते हो, तो आपका दिमाग खराब हो जाता है। अगर आप लॉन्ग टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हो ना तो ये चीज़ें छोड़ दो, इंडेक्स को फॉलो मत करो, ठीक है, क्योंकि दोस्तों लॉन्ग टाइम के लिए अगर आप लगे हुए हो, ठीक है, डटे हुए हो कि मुझे इन्वेस्टमेंट करना है लॉन्ग टाइम के लिए, चाहे आपका इन्वेस्टमेंट डाउन क्यों ना जा रहा हो, नेगेटिव क्यों ना जा रहा हो, लेकिन दोस्तों जो आपको फ्यूचर में इतना रिटर्न देगा, आपने जो आपके जो भी ड्रीम्स है वो कंप्लीट ईजिली पूरे हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों एक बार मैं आपको और बता देता हूँ, नीचे और भी फंड थे हमारे जो थोड़े रह गए हैं।
जैसे यहाँ पे देख लीजिए H D F C small cap, इसने जो रिटर्न दिया है दोस्तों 10 साल के अंदर वो दिया है 20.1% का, लेकिन इसने भी दोस्तों 3 साल तक कोई रिटर्न नहीं दिया है। मतलब जो 10 साल का टाइम पीरियड था उसके बीच में 3 साल कुछ ऐसे थे जिसमें इसने रिटर्न दिया ही नहीं है। रिटर्न नहीं दिया मतलब ये है दोस्तों ये फंड थोड़ा नेगेटिव चले गया, ठीक है। क्योंकि दोस्तों म्यूचुअल फंड में हमेशा कोई भी ऐसा फंड नहीं है जो जीरो रिटर्न दे। एक बात ध्यान रखना, हमेशा ये कंफ्यूजन रहता है कि सर कोई सा भी फंड हमको ऐसा हो सकता है कि जीरो रिटर्न देवे, रिटर्न दे ही नहीं, ऐसा कुछ नहीं हो सकता। कभी भी जीरो नहीं देगा, वो नेगेटिव हो सकता है, पॉजिटिव हो सकता है, सिर्फ जीरो पे नहीं रुक सकता, ठीक है। इस चीज़ का आप ध्यान रखना। अब हम लेते हैं आईसीआईसी को। यहाँ पे आईसीआईसी स्मॉल कैप में देखो उसने जो रिटर्न दिया है हमको दिया 18.1% का, लेकिन दोस्तों जो ये जिस जिसमें इसने रिटर्न नहीं दिया है, जो नेगेटिव गया है वो गया है दोस्तों 2 साल 11 महीने का, अप्रॉक्स में 3 साल मान लो। मतलब मैं जितने भी आपको फंड बता रहा हूँ मान लो आप ये 3 साल तक तो उनने कोई रिटर्न दिया ही नहीं है। जो हमारा 10 साल का टाइम पीरियड था इन्वेस्टमेंट का उसमें से 3 साल तो ऐसे थे। अब ये नहीं ना 3 साल रेगुलर बेस पे एक साथ चले। सपोज कर लो आज आपने 2022 में इन्वेस्टमेंट करा, 2022 में अच्छी ग्रोथ मिली आपको, 2023 में नेगेटिव चले गया, 2024 में नेगेटिव चले गया, 25 में बढ़ गया, 26 में बढ़ गया, 27 में फिर नेगेटिव चल गया, ठीक है। तो इसमें ऐसे करके ये काउंट होता है, इसलिए आपको बिल्कुल भी डरने वाली बात नहीं है, आपको बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना है। अगर आप पैनिक हो गए तो क्या करोगे, आप अभी स्विच कर दोगे और लॉस आप ले लोगे, इसलिए आपको लॉस नहीं लेना है। लॉन्ग टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट करना है तो आपको धैर्य बना के रखो, आराम से जो भी आपकी सिस्टमेटिक आप पे करते हो एसआईपी को कंटिन्यू पे करते रहिए, क्योंकि फ्यूचर में आपको जो पैसा देखने को मिलेगा वो आपको पॉजिटिव ही देखने को मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों छोटी सी जानकारी थी, वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, जय श्री श्याम, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में।